नमस्कार, स्वागत है आप सभी का News18 Madhya Pradesh Chhattisgarh देख रहे हैं आप और वक्त हो गया है मध्य प्रदेश की महाडिबेट का। मैं हूं आपके साथ अपर्णा मौजम और आज बात होगी Congress की। याद होगा आपको, राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा के लिए Congress को न्योता भेजा गया था ट्रस्ट की ओर से, लेकिन इस न्योते को Congress ने कर दिया था अस्वीकार। साथ ही Congress के नेताओं ने प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में शामिल होने से भी मना किया था। अब वही Congress चुनाव आते ही राम की बात करने लगी है, यानी Congress फिर से राम भरोसे दिख रही है।
राम यात्रा निकालेगी Congress पार्टी और मंदिर जाएगी और दर्शन करेगी।
तो राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा से दूरी बनाने वाली Congress को फिर से आ गए हैं याद भगवान राम। MP Congress प्रदेश में राम यात्रा निकालने की बात कह रही है, साथ ही अयोध्या में जाकर रामलला के दर्शनों की बात भी कही जा रही है। ऐसा क्यों? इसको सियासी गलियारों में लोकसभा चुनाव से जोड़कर देखा जा रहा है। कहा जा रहा है कि चुनाव पास आते ही Congress को है राम से आस। उधर बीजेपी का कहना है कि जो लोग राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में शामिल नहीं हुए, अब किस मुंह से राम की बात कर रहे हैं? ये सब चुनाव का एजेंडा है।
नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री थे, अगर मंदिर उनके कार्यकाल में बना तो मेरे ख्याल से किसी को आपत्ति नहीं होनी चाहिए। पर, पर मोदी जी हमें कहे कि मंदिर आज जाना है और कल जाना है, तो, तो मैं समझता हूं ये तो किसी भी धर्म में कोई भी व्यक्ति किसी को डिक्टेट नहीं कर सकता है। हमें मंदिर राम के जाना है, राम लला के दर्शन करना है, बार बार करना है, हर बार करना है, एक लाख बार करना है और करेंगे। ये हमारी आस्था का विषय है, करेंगे ही। राम यात्रा निकालेगी Congress पार्टी और मंदिर जाएगी और दर्शन करेगी मध्य प्रदेश में।
अब एक लाख लोग तो मध्य प्रदेश में Congress में ही नहीं बचे, कहाँ से लाएंगे jeetu patwari? क्या कार्य योजना बताएं तारीख और कौन कौन लोग जाएंगे। अब हवा हवाई घोषणा करते हैं, विधानसभा चुनाव में भी घोषणा कर दी थी कि लिख लो एक सौ साठ से जीत रहे हैं, खुद पैंतीस हजार से निपट गए। तो jeetu patwari का क्या? jeetu patwari झूठ बोलने में, हवा हवाई घोषणा करने में माहिर है। अभी पता चल जाएगा एक लाख लोग कहाँ से आते हैं, कैसे दर्शन करने जाते हैं। अरे इनकी न्याय यात्रा में दावे कर रहे हैं, अभी मुट्ठी भर लोग तो उसमें नहीं दिखेंगे।
उधर 2 मार्च से Rahul gandhi की भारत जोड़ो न्याय यात्रा MP में आएगी। इस दौरान Rahul gandhi का रोड शो होगा, जनसभाओं को संबोधित भी करेंगे। मध्य प्रदेश में लोकसभा चुनाव में अखिलेश यादव और Congress साथ साथ नजर आएंगे। दोनों के बीच गठबंधन हो गया है। Congress ने खजुराहो लोकसभा सीट समाजवादी पार्टी को दे दी है, यानी लोकसभा के लिए Congress विपक्षी दलों के साथ मिलकर रणनीति बना रही है। समाजवादी पार्टी और Congress तो साथ दिख रहे हैं, लेकिन इंडी गठबंधन में शामिल अन्य दलों के साथ Congress का तालमेल नजर नहीं आ रहा। क्या इंडी गठबंधन में सब सही चल रहा है? खैर, इसका पता तो चुनाव से पहले ही पता चल ही जाएगा। लेकिन आज महाडिबेट किन सवालों के इर्द गिर्द रहेगी, वो सवाल आपको दिखाते हैं इस बड़ी स्क्रीन पर। पहला सवाल है, चुनाव आया तो Congress को याद आए राम?
यह है पहला सवाल। दूसरा सवाल है, क्या आस्था की नीति से बनेगी 24 की रणनीति? क्या आस्था के पथ पर ही अब Congress के पास आगे चलने का सहारा बचा है? तीसरा सवाल है, राम यात्रा तो बहाना है, क्या निशाना वोट बैंक है? इन्हीं सवालों के इर्द गिर्द रहेगी मध्य प्रदेश की आज महाडिबेट। हमारे साथ खास मेहमान जुड़े हुए हैं और कौन कौन से खास मेहमान हैं उनका परिचय आपसे करवा देते हैं। हमारे साथ जुड़ी हुई हैं बीजेपी के प्रवक्ता हैं नेहा बग्गा, रविंद्र तोमर हैं, Congress के विधायक रह चुके हैं और साथ ही वरिष्ठ पत्रकार चैतन्य भट्ट आपको टीवी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे होंगे। डॉक्टर मनोज यादव हैं, समाजवादी पार्टी की ओर से आज हमारे साथ इस पैनल में शामिल हो रहे हैं और साथ ही मेरे साथ स्टूडियो में है राजनीतिक विश्लेषक सौरभ दुबे। आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत स्वागत है। और पहला सवाल रविंद्र तोमर जी आपसे मेरा है, प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में शामिल होने से Congress ने इनकार किया, उसके लिए Congress के नेताओं प्रवक्ताओं के पास अपनी अपनी दलील रही, लेकिन jeetu patwari अब ये कह रहे हैं कि हमें कोई नहीं बताएगा कि हम कब जाएंगे कब नहीं जाएंगे। चुनाव से पहले Congress को कैसे याद आ गए राम?
तो jeetu patwari जी ने तो पहले ही कहा था कि हम लाख लाखों लोग जाएंगे और हम बार बार जाएंगे। राम तो सबके हैं, राम में कोई बंटवारा नहीं है। सनातन को मानने वाला हर व्यक्ति राम का आराध्य है और मैं हमेशा ये कहता रहता हूँ, ऐसा कोई नया वो नहीं है कि उनकी कोई नई बात आ गई हो। उन्होंने तो पहले कहा था ना, ये जब पूछा था कि राम मंदिर आप जाएंगे तो उन्होंने कहा हम जाएंगे और लाखों लोग साथ में जाएंगे।
नरेंद्र सलूजा कह रहे हैं कि लाखों लोग साथ में जाने की बात कर रहे हैं jeetu patwari, मध्य प्रदेश Congress में बचे भी हैं लाखों लोग।
तो उसमें ये तो कहने की बात है, इतनी बड़ी पार्टी, आप क्या बात कर रहे हैं, लाखों लोग बचे नहीं है और इतना इतना कार्यकर्ता हमारा जुड़ा है मंडल सेक्टर और बूथ पे है, तो ये मतलब ये ये Congress का कार्यकर्ता नहीं है। ये तो केवल क्या है कि भारतीय जनता पार्टी को केवल Congress को कोसने के अलावा कोई दूसरा काम ही नहीं है। लॉ एंड ऑर्डर इनके पास है, केंद्र में सत्ता इनकी है, राज्य में सत्ता इनकी है, लेकिन कभी विकास की बात नहीं करते, बेरोजगारी भ्रष्टाचारी की बात नहीं करते। केवल Congress को कोसने के अलावा इनके पास काम क्या बचा है।
हम्म नेहा बग्गा जी, अगर कांग्रेसी राम राम करने लगेंगे तो ऐतराज क्या है? उन्हें भी थोड़ा याद करने दीजिए भगवान राम को।
नहीं, ये बेहद प्रसन्नता का विषय है कि चुनाव से पूर्व ही सही Congress कम से कम राम का नाम तो लेती है और प्रभु राम का जो श्रद्धा से नाम ले वो किसी भी वक्त ले, उनके पाप कुछ धुलते होंगे इससे। और इसीलिए हमने देखा कि पिछले लोकसभा चुनाव से पहले Rahul gandhi जी को अपना गोत्र बताना पड़ा था। ये बात अलग है कि जनेऊ कहाँ पर पहनना था, कोट के ऊपर पहनकर जो अपना दत्तात्रेय गोत्र बता रहे थे, कुछ दिन पहले वो मीट बनाने की क्लासेस ले रहे थे Rahul gandhi से, लालू प्रसाद यादव जी से Rahul gandhi जी। तो Congress का चाल चरित्र आज का नहीं है, बहुत पुराना है। और ए के एंटनी ने तो अपनी रिपोर्ट में कहा था क्योंकि ये तुष्टिकरण की नीति को अपनाते हैं, सनातनियों को नीचा दिखाते हैं, इसलिए Congress पार्टी का सफाया पूरे देश भर से हो रहा है।
जब प्रभु श्री राम का 500 वर्षों से इंतजार हो रहा था कि वो अपनी जन्मभूमि पर उनका दिव्य भव्य मंदिर बनेगा, तो Congress पार्टी का अहंकार देखिए कि वो उस आमंत्रण को ठुकरा देती है। क्योंकि Congress पार्टी का इतिहास क्या रहा, नेहरू जी कहते रहे कि कुंभ में स्नान करना ऑर्थोडॉक्स सोच है। उनकी पुत्री आ गई इंदिरा गांधी, तो उन्होंने गौ सेवकों पर जिस तरीके से गोली चलाई, साधु संतों पर गोली चलवाई, ये हमारे सामने है। राजीव गांधी जी के विचार किसी से छुपे नहीं है, जैसे वो बाबरी मस्जिद के लिए अड़े हुए खड़े थे।
हम्म।
और फिर सोनिया गांधी जी ने आके एक कदम और कह दिया कि राम डज नॉट एग्जिस्ट, हलाफनामा सुप्रीम कोर्ट में लगाकर। पुत्र Rahul gandhi आए तो कहते हैं मंदिरों में लड़कियों को छेड़ने के लिए जाया जाता है। सलमान खुर्शीद बोको हरम, आईएसआईएस से तुलना कर देते हैं सनातनियों की, हिंदुओं की। और श्री श्री digvijay singh Madhya Pradesh के जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं Congress पार्टी से, वो कहते हैं हिंदू टेररिज्म, सैफरन टेररिज्म। तो ये एक नहीं, Congress पार्टी की जो मूल विचारधारा है बार बार आती है। आज ही देखिए कि Congress पार्टी जहां जहां शासन में होती है वहां पर किस प्रकार से इनके ऊपर मुगल जो पूरी प्रक्रिया है वो उनके दिमागों में राज करती है। जजिया की तरह आज इन्होंने मंदिरों पर 10% टैक्स लगाने का काम किया है।
ठीक है, कर्नाटक पे नहीं जाते हैं, नहीं, क्योंकि फिर मध्य प्रदेश की बात पिछड़ जाएगी।
कर्नाटक में एक स्पेशल बिल लेकर आए हैं। नहीं, पर प्रश्न ये है कि जो मंदिरों पर टैक्स लगा रहे हैं, क्या ये दूसरी जगह लगा सकते हैं?
ठीक है,
मंदिर का तो आप बहिष्कार करते हैं, राम का आप बहिष्कार करते हैं, राम के अस्तित्व पर प्रश्न उठाते हैं, तो ये जनता समझती है कि ram name जपने से अब कुछ नहीं होने वाला।
ठीक है, तोमर जी से जवाब लूंगी मैं इसका, लेकिन चैतन्य भट्ट जी, अगर Congress अब चुनाव से ऐन पहले राम का नाम जप रही है तो देर नहीं करती है कि डैमेज कंट्रोल करने की अगर ये कोशिश भी अगर हम देखें इसे तो देर नहीं करती है।
नहीं, देखिए, तलत महमूद का एक बड़ा मशहूर गाना है, सब कुछ लुटा के होश में आए तो क्या किया। Congress ने इतनी बड़ी गलती की थी, भगवान रामलला की जो प्राण प्रतिष्ठा का जो न्योता था उसको अस्वीकार करके उन्होंने अपने आप को पूरी तरह से हिंदू विरोधी साबित कर दिया और उसको भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरह पूरे देश में ये बात फैला दी कि ये राम के विरोधी हैं। अब आप राम का नाम लोगे तो वो चीज़ जो है, जो पहले अगर आप चले जाते, उसमें कोई दिक्कत तो थी नहीं जाने में, वहाँ पे अगर रामलला के प्राण प्रतिष्ठा हो रही थी, कोई वो तो ट्रस्ट कर रहा था, ठीक है, उसमें भारतीय जनता पार्टी श्रेय ले रही है, लेकिन आफ्टर ऑल उसका जो <clears throat> कार्य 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 वो कार्य कार्य था वो वो तो ट्रस्ट कर रही थी। तो अगर किसी को निमंत्रण मिला था, देखिए प्रादेशिक नेतृत्व जरूर चाहता था कि हम रामलला के दर्शन करने जाएं, और jeetu patwari ने पहले भी कहा था कि हम रामलला के दर्शन करने जाएंगे, हमारे साथ हजारों लोग जाएंगे, लेकिन जब चूंकि केंद्रीय नेतृत्व ने उसमें इनकार कर दिया था तो फिर प्रादेशिक नेतृत्व की बात का कोई महत्व रह नहीं जाता।
ये बात सही है कि अब चुनाव आ रहा है, लोकसभा चुनाव है, जो मुद्दे Congress उठाती है उन वो सारे मुद्दे जो हैं वो राम मंदिर के सामने गौण हो चुके हैं, चाहे वो महंगाई का मुद्दा हो, चाहे बेरोजगारी का मुद्दा हो। देखिए, भारत बड़ा आस्था वाला देश है, यहाँ पे भगवान राम के प्रति जो लोगों में आस्था और विश्वास है उसको अगर आप इस तरह से इनकार करते हो तो मुझे लगता है कि बहुत बड़ी गलती थी।
हम्म।
अब वो क्या सोच के किया गया था, क्यों किया गया था, ये तो हाईकमान ही बता सकता है भारतीय Congress का, लेकिन इसमें कोई संदेह नहीं,
संदेश तो गलत गया ही और इसे बीजेपी ने वेल स्टैब्लिश भी कर दिया नैरेटिव कि भाई Congress इस पूरे आयोजन के खिलाफ थी। खैर जी बिल्कुल, हाँ, Congress के इनकार ने बीजेपी के ही मकसद को कामयाब किया है।
एस्टेब्लिश कर दिया उसको, नैरेटिव कर दिया कि आप राम के विरोधी हैं। जी जी, तो, तो ये, ये जो गलती है
बिल्कुल आगे बढ़ते हैं। डॉक्टर मनोज यादव, खैर आप लोगों के बीच में
जी, ये इनकार उनके लिए बहुत भारी पड़ गया।
बिल्कुल डॉक्टर मनोज यादव, इंडिया अलायंस में कौन बचेगा, कौन रहेगा, कौन नहीं रहेगा, तमाम सवालों के बीच अच्छी बात तो ये रही आपके गठबंधन के लिए कि आपके बीच में और Congress के बीच में समझौता हो गया, खजुराहो सीट मिल गई मध्य प्रदेश के अंदर।
जी
वहीं प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष वीडी शर्मा बोल रहे हैं कि नया रिकॉर्ड बनाएंगे, Congress को तो राम से आस है, आपकी आस किससे है?
जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने सही सवाल पूछा है। क्या है, बीजेपी जो है ना, हमेशा जो राम की भी राजनीति को जोड़ दी है। आप ये बताइए, जितने भी हिंदू हैं हर के हृदय में राम है और राम राज की कल्पना करते हैं। आप देखेंगे तो आए दिन चाहे मध्य प्रदेश में जो हमारे आदिवासी लोग हैं उनके बलात्कार हो रहे हैं, मध्य प्रदेश हमारा नंबर वन है। खजुराहो की अगर स्थिति को देखेंगे, विश्व की पर्यटन नगरी कहा जाता है। बी डी शर्मा जी जब से आए हैं उनको पाँच साल का कार्यकाल पूरा हो चुका है, भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष भी हैं। बी डी शर्मा जी बताएं कि खजुराहो को उन्होंने क्या दिया है। इससे पहले भी देखें तो उमा भारती जी भी चार बार वहां से सांसद रह चुकी हैं। आज बुंदेलखंड में सबसे बड़ा पार्ट है वो खजुराहो विधानसभा में आता है और उसमें खजुराहो की स्थिति आज ये है कि सबसे ज़्यादा बेरोजगारी खजुराहो में है। नया रिकॉर्ड बनेगा एक हारने के लिए। भारतीय जनता पार्टी खजुराहो सीट पे अभी तक नहीं हारी होगी, उतने वोटों से वहां हारेगी।
अच्छा, ये आपका आत्मविश्वास है, ठीक है। सौरभ दुबे जी कॉन्फिडेंस देख रहे हैं अब अलायंस के साथ ही का समाजवादी पार्टी का।
बिल्कुल है।
खैर बात वापस अगर हम करें कि चुनाव से एन पहले jeetu patwari का जो बयान यहाँ पर आया है, वो पहले भी कहते रहे कि हम चाहते थे हम जाएं दर्शन करने, लाखों लाख लोग जाएं, लेकिन वही सवाल, ये टाइमिंग जो है चुनाव को देखते हुए इस तरह की बयानबाजी क्या जनता समझेगी नहीं?
नहीं, देखिए, जनता भी समझ रही है और कहीं ना कहीं Congress के जो नेतृत्व है राज्य के अंदर, जो पूर्व मुख्यमंत्री रहे kamalnath जी Congress के अंदर, और उसके बाद जो है jeetu patwari जिनको नई कमान दी गई है, वो कहीं ना कहीं समझते हैं कि हाँ, हमने एक ऐतिहासिक भूल कर दी है। वो कहते हैं ना कि लम्हों ने खता की और सदियों ने सजा पाई। अब एक मौका जब Congress पार्टी के पास था, जब उसके ऊपर आरोप लगता था मुस्लिम तुष्टिकरण का, और उनके साथ जो उनकी सहयोगी पार्टी है जिनके ऊपर आरोप लगता था कि कारसेवकों पर गोलियां चलवाई है, वो एक लंबा संघर्ष रहा भारतीय जनता पार्टी का कि वो कोर्ट में फैसला जरूर आया, लेकिन हमेशा से वो भारतीय जनता पार्टी के घोषणा पत्र में राम मंदिर का जिक्र रहा।
और आप देखेंगे कि जिस प्रकार से जो है जब समाजवादी पार्टी और Congress जो है वो भगवान राम के नाम लेकर के राजनीति जो रही है, कहते थे हवा में उड़ गए जय श्री राम, उधर वो क्या कहते हैं, कहते थे कि मंदिर में लड़कियां छेड़ने के लिए जो है वो मंदिर जाते हैं लोग, और जहां पर सनातन को डेंगू बताया जा रहा था, तो एक बहुत बड़ा जो है विचारधारा में अंतर रहा है। और कहीं ना कहीं jeetu patwari जी को लगता है कि देखिए सनातन का अपमान करके तो अब वो चूंकि नया नेतृत्व मिला है तो वो चाहेंगे कि मध्य प्रदेश के अंदर जो है जो कांग्रेसी जो है जब से राम मंदिर का उद्घाटन हुआ उसके बाद से वो लगातार Congress छोड़ रहे हैं, उनको जोड़ने का प्रयास करने के लिए उन्होंने ऐसी बात कही है। लेकिन अभी वो भूल गए कि उनका जो शीर्ष नेतृत्व Rahul gandhi वो वापस जो है अपनी अपरिपक्वता दिखाते हुए, अभी आप वीडियो देख लीजिए, उसमें साफ साफ वो कह रहे हैं रैली के अंदर कि भैया 24 घंटे जय श्री राम जय श्री राम क्या लगा रखा है। तो ये अपरिपक्वता के कारण जो है ना, जो राज्य के Congress के मजबूत नेता हैं उनकी भी जमीन जो है वो खिसकती जा रही है। kamalnath जी ने तो आत्मसमर्पण कर ही दिया कि भैया हम देखो इस विचारधारा के साथ तो Congress पार्टी में राजनीति नहीं कर सकते, सनातन को गाली और अपमान के साथ नहीं कर सकते।
हम्म
बाबा बागेश्वर का हालांकि उन्होंने बहुत स्वागत किया था अपने समय में, लेकिन अब उनको Congress ने निपटाने का प्रयास कर लिया है। उसी प्रकार से jeetu patwari भी कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि जिस प्रकार से बयानबाजी कर रहे हैं वो Rahul gandhi जी को पसंद नहीं आएगा। क्योंकि देखिए समस्या क्या है Congress पार्टी की, Congress पार्टी जो है ना वो वामपंथी विचारधारा के घेरे में है। जिस तरह से विक्रम के ऊपर बेताल चढ़ा रहता था, वो बेताल रूपी वामपंथी वो हमेशा से Congress पार्टी और Rahul gandhi के ऊपर चढ़ा हुआ दिखाई देता है। जब भी कोई एक पार्टी के नेता अच्छी बात करने जाते हैं वो तुरंत से कहते हैं नहीं नहीं ये भगवान की बात मत करो, मंदिर कभी बुलाएंगे। अरे भाई आप एक बात बताइए, जिस दिन मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा होगी उसी दिन तो आपको निमंत्रण दिया जाएगा। अगर मेरे घर का किसी दिन गृह प्रवेश है तो मैं उसी दिन का निमंत्रण आपको दूंगा, आप किसी दिन आइए, लेकिन वो वो दिन तो नहीं माना जाएगा ना। तो जिस दिन प्राण प्रतिष्ठा थी आपको निमंत्रण दिया गया, लेकिन आपने क्या किया उस निमंत्रण को आपने इस तरह से अस्वीकार किया जिस तरह से एक रावण जो है वो भगवान जैसे उनके सामने कोई उनका भी आकर के बोलता था ना जय श्री राम श्री राम, तो वो खलबला जाता था। तो आपका व्यवहार जो कहीं ना कहीं जो है वो Congress पार्टी के जो नेता हैं, आपके जो कार्यकर्ता हैं, उनको भी रास नहीं आया और उसकी भरपाई के लिए अब आप लम्हे ना आपने खता कर दी है। अब वो कितनी सदियों तक आपको इसकी सजा मिलेगी ये आप चुनाव रैलियों में आप जाके क्या बताएंगे, आप बताइए। जब वो जब आप बात करेंगे भगवान श्री राम की तब तो जनता यही बोलेगी ना कि आप तो गए ही नहीं, जिस दिन उद्घाटन था आप चले जाते भाई, अच्छा उसके बाद अगले दिन चले जाते भाई, आपको वहां नहीं जाना, लेकिन आप उस दिन मणिपुर में थे और मणिपुर में एक मंदिर में घुसने के लिए वहां पर आप आंदोलन कर रहे हैं, आप जमीन पर बैठ गए वहां पर। उससे अच्छा होता कि कहीं ना कहीं आप अयोध्या में आप सहस स्वीकार करके भगवान राम के जो है एक अनुयायी बन करके जो है अपने पापों को धोने का प्रयास करते। और खास तौर से समाजवादी पार्टी देखिए आप, जो उत्तर प्रदेश के अंदर जिसको राजनीति करनी है, अयोध्या उत्तर प्रदेश के अंदर आता है और समाजवादी पार्टी अयोध्या अपने उत्तर प्रदेश के अंदर उसको एक स्वर्णिम अवसर मिला था और उस स्वर्णिम अवसर को उसने भी अस्वीकार किया और उसकी खामियाजा अभी भुगतना पड़ेगा।
हम्म लेकिन उनका लेकिन उनका अस्वीकार करने का जो जो भाषा थी, शब्दों का चयन था, वो Congress से तो बेहतर रहा, लेकिन
लेकिन उनके यहाँ कुछ नेता हैं जो बढ़ चढ़ करके रामचरितमानस का अपमान करते रहे, ये करते रहे, तो कहीं ना कहीं उनका भी लगता है कि सनातन के प्रति जो है वो अपरिपक्वता दिखाई देती है अखिलेश यादव जी की भी।
ठीक है, लेकिन रविंद्र तोमर जी, सवाल तो मैं शुरुआत से यही लगातार अपने अपने शो में कहती भी रही हूँ और Congress के प्रवक्ताओं को लेकर ये बात मैं रखती भी रही हूँ कि देखिए, फैसला एक लाइन का आला कमान ने लिया, ऊपर बैठे किस शख्स ने लिया मैं नहीं जानती, लेकिन लिया गया ऊपर और नीचे जो जमीन पर बैठे कार्यकर्ता हैं या प्रवक्ता है उनको उस फैसले को डिफेंड करना भारी पड़ रहा है। यहाँ मध्य प्रदेश में बात करेंगे आप भगवान राम की और वहां Rahul gandhi कहेंगे कि 24 घंटे जय श्री राम जय श्री राम क्या लगा रखा है, तो कहां और कब तक डिफेंड करिएगा?
मेरा कहना यह है कि ये बार बार जब बात आती है, क्या राम मंदिर के उद्घाटन के बाद फिर इसके बाद जाने का प्रतिबंध है? वहां कोई जा नहीं सकता, ये भी भारतीय जनता पार्टी से ही पूछना पड़ेगा। दूसरी बात यह है कि ये अस्वीकार जो निमंत्रण अस्वीकार की बात बार बार आती है, तो शंकराचार्य जो हैं, चार शंकराचार्य हैं भारत में, इन चारों से ऊपर हो गई भारतीय जनता पार्टी के नेता, इन शंकराचार्यों से ऊपर बैठे हैं क्या? जरा उनसे भी तो पूछ लो क्यों निमंत्रण अस्वीकार किया उन्होंने,
निमंत्रण अस्वीकार नहीं किया था उन्होंने, उन्होंने कहा था उनके अलग अलग जगहों पर कार्यक्रम है और वो वहां पर उपस्थिति नहीं रह पाएगी, उनके पहले से तय कार्यक्रम थे।
क्या किया था? उन्होंने ये कहा था कि आप वेद विधा आप उन्होंने ये कहा था, उन्होंने ये कहा था कि आप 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 सही, आपका समय, आपका जो है, उन्होंने ये कहा था कि राजनीतिक
लेकिन आपके आपके शीर्ष नेतृत्व ने स्पष्ट रूप से इंकार किया था। अब आप उसको ढकने का प्रयास मत करिए। अच्छा, Rahul gandhi जी का दो दिन का पहले का दो, दो दिन पहले जो बयान दिया था उस पर क्या बोलेंगे फिर कि 24 घंटे जय श्री राम जय श्री राम, वो किस तरह की भाषा का प्रयोग कर रहे हैं?
आपके भाजपा पहले
भाई श्री राम के प्रति अगर सम्मान है तो किस प्रकार का अपमान अपमान क्यों कर रहे हैं आप?
एक मिनट सौरभ जी सुन लेते हैं, सौरभ जी एक मिनट सुन लेते हैं।
किसने खोला था? आप बताइए, राजनीतिक विश्लेषक है तो बताइए, राम मंदिर का ताला किसने खोला था?
तोमर जी, तोमर जी, लेकिन हाँ
ताला लगवाया किसने था ये भी तो बताइए, ताला लगवाया किसने था?
बताइए ना, का ताला किस
सुप्रीम कोर्ट में कौन गया था ये बोलने की जो है कपिल सिब्बल आपके जो है कि अभी चुनाव के बाद फैसले को टाल दीजिए चुनाव तक जो है, ये भी तो आपके वकील ने, आपके पार्टी के नेता और आपके वकील जो है वो वहां सुप्रीम कोर्ट में बोल रहे थे।
का तो देश में देश में विपक्ष
ये सच्चाई आप भूल जाते हैं क्या? कपिल सिब्बल का वो बयान भूल जाते हैं जो उन्होंने कोर्ट में कहा था कि अंदर ये चुनाव के बाद फैसला आएगा तो ज्यादा अच्छा रहेगा। अरे देखिए, ये दिखावे की राजनीति मत करिए, वो कंधे पे जनेऊ चढ़ा लेना, चुनाव के समय मंदिर मंदिर दर्शन करना, उसके बाद फिर जो है आप टोपी लगा लेना।
इस देश
देखिए, आप सब धर्मों का सम्मान करना हम भी मानते हैं, लेकिन
सिर्फ
एक मिनट
जिस तरह से आपने भगवान राम का अपमान किया वो कतई बर्दाश्त के लायक नहीं है। इसीलिए आपके पार्टी के अंदर टूट हुई, ममता छोड़ के गए, नीतीश जी छोड़ के गए, सारे लोग छोड़ के गए, आपको छोड़ के गए ना।
सौरभ जी, सौरभ जी ने कुछ कहने दीजिए। हाँ
खोला था, ने ताला खोला था, आप वो क्यों नहीं कहते हो?
अरे भाई साहब, ताला लगवाया किसने था ये
रविंद्र
राजीव गांधी
बताइए आप।
रविंद्र तोमर जी देखिए, नहीं नहीं, पहली बात तो आपकी बात रखने का मौका आपको दिया जाएगा, लेकिन वहां टेक्निकल ग्लिच है, आपकी आवाज ऑडियो ब्रेक हो रहा है।
राम मंदिर बात नहीं कह रहे, आप विपक्ष की बात नहीं सुनना चाहते हो, केवल आप उसका काट करते हो। एक ही बात, एक ही बात, बात को सच्चाई पे आइए।
आप अपनी बात कंप्लीट कीजिए रविंद्र जी।
अगर कि हम राम यात्रा निकालेंगे, लाखों लोग जाएंगे, तो जा रहे हैं मध्य प्रदेश से, फिर चिंता किस बात की हो रही? क्या राम आप केवल भारतीय जनता पार्टी के हैं?
ये तो आपने साबित किया, आपने निमंत्रण अस्वीकार करके साबित किया,
राम को हर सनातन को,
अच्छा, कब से जाएंगे, क्या प्लान है एमपी Congress का?
राजनीतिक भूल आपने की।
जी जी जी,
और आप कोई भूल नहीं की, भूल आप कर रहे हो कि आप लोकतंत्र में विपक्ष को खत्म करना चाहते हो, यह बड़ी भूल कर रहे हो आप।
अभी डिबेट में ही है, डिबेट।
आप यदि राजनीतिक विश्लेषक हो तो निश्चित रूप से आपको यह चिंता नहीं है कि लोकतंत्र बचे, आप लोकतंत्र को खत्म करना चाहते हो।
मैं लोकतंत्र की बात भी कर रहा हूं, मैं भगवान राम,
अच्छा ठीक है, रविंद्र तोमर जी, रविंद्र तोमर जी ये बता दीजिए कि लाखों लाख लाखों लाख लोग जाएंगे तो जाएंगे कब, क्या प्लान है, क्या रणनीति बनाई जा रही है इसको लेकर?
सही बात, क्या आप कुछ भी बोलते हो? रणनीति यह है, मैंने कई बार कहा है कि जब चार शंकराचार्यों ने वहां जाने से इनकार किया, उसकी बात कभी नहीं होती। Congress ने कर, ये क्या राजनीतिक स्टैंड नहीं है कि Congress ने ये कर दिया, अस्वीकार कर दिया? किसने अस्वीकार कर दिया? कोई कांग्रेसी बोल, बोला है क्या इस बारे में? किसी ने आंदोलन किया है, किसी ने धरना दिया है क्या? राम तो सबके हैं। और मैंने तो कहा, डिबेट में बैठ करके कहा कि जब कोई प्राण प्रतिष्ठा होती है या धर्म का काम होता है तो वेद और शास्त्रों में यह है कि उनके परिवार के सदस्यों को बुलाया जाता है। राम के परिवार के सदस्यों को किसी को बुलाया गया क्या?
देखिए आप राम भक्त हैं, मैं मानता हूं, मैं आपका सम्मान करता हूं विधायक जी, मैं आपको कहता हूं कि आप राम भक्त हैं, लेकिन आपका जो शीर्ष नेतृत्व है वो तो अस्वीकार करते हैं ना, वो निमंत्रण को अस्वीकार करते हैं, वो नहीं मानते।
श्रीमान
मैं तो ये भी मानता हूं पूर्व आपके जो है kamalnath जी जो है पूर्व मुख्यमंत्री, वो भी सनातन का सम्मान करते थे, लेकिन आप लोगों की क्या पार्टी में सुनी जाती है?
अच्छा
एक ऊपर से फरमान आता है कि नहीं जाना तो आप सब लोग बैठ जाते हैं, आज फरमान आता है कि जाना है तो फिर आप चल देते हैं।
ठीक है, ठीक है, यहां पर नहीं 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 नहीं, देखिए रविंद्र तोमर जी, अगर आपको अपनी बात रखनी है तो रखिए, आपका ऑडियो ब्रेक हो रहा है लगातार, मैं आपको ये बात कह रही हूँ।
केवल आप होकर के भी आप
नहीं, ऑडियो के नीचे बात ही नहीं हो पाएगी, बात समझ नहीं पाएंगे हम आपकी।
भारतीय जनता पार्टी खाते में
ठीक है,
राजनीति के विश्लेषक हो तो राजनीति विश्लेषण सही करिए ना,
ठीक
अरे भाई
आप
है, नेहा बग्गा जी, नेहा बग्गा जी, नेहा बग्गा जी, नहीं नहीं सौरभ जी एक मिनट, सवाल आगे बढ़ रहा है, अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं।
विश्लेषण सही कर रहा हूं भगवान राम को, आपने निमंत्रण स्वीकार किया था, वही बता रहा हूं मैं, और क्या बता रहा हूं।
नेहा बग्गा जी, समाजवादी पार्टी के जो नेता हमारे साथ जुड़े हुए हैं इस पैनल में, उन्होंने सवाल उठाया कि
मैंने भाजपा का तो नाम लिया ही नहीं कहीं भी, भाजपा ने क्या किया।
करते हो।
खजुराहो को, खजुराहो में इतने वक्त तक बीजेपी का प्रतिनिधित्व होने के बावजूद भी खजुराहो को वो विकास नहीं मिल पाया जिस विकास की खजुराहो की जनता हकदार थी। जवाब दीजिए।
देखिए, आज खजुराहो को चाहे इंटरनेशनल एयरपोर्ट की सौगात हो या इंफ्रास्ट्रक्चर की हो या नल के माध्यम से जल हो या आयुष्मान भारत योजना हो, सभी का लाभ वहां की जनता को मिल रहा है। और मुझे लगता है कि समाजवादी पार्टी जिसका दो प्रतिशत का भी वोट नहीं है खजुराहो में, वो बैठ के अगर भारतीय जनता पार्टी की विश्लेषण करेगी तो ये जनता का अपमान होगा, क्योंकि जनता लगातार भारतीय जनता पार्टी के विकास के कार्यों को, संगठन के विचार को आशीर्वाद देकर हमेशा जिताकर भेज रही है।
सातवें आसमान पे घमंड है, दो परसेंट वोट भी नहीं है।
नंबर दूसरी बात कि जब जब समाजवादी पार्टी और Congress एकत्रित हुए हैं तो पिछली बार हमने यूपी में देखा था कि साइकिल पंचर हो गई थी, और अब तो Congress ने जो बीड़ा लिया है, समाजवादी पार्टी समाप्त पार्टी होने जा रही है और Congress को भी अपने साथ लेकर चलने वाली है। तो हम जानते हैं कि दोनों का भविष्य क्या है। पर मूल बात यह है कि जब प्रभु श्री राम की बात होती है, राम मंदिर की बात होती है, तो Congress हमेशा तथ्यों को तोड़ मरोड़ के प्रयास कर, प्रस्तुत करने का प्रयास करती है।
ये बीजेपी का काम है, ये Congress का काम नहीं है।
शंकराचार्य से तुलना Congress पार्टी अपनी करेगी जो राम के अस्तित्व पर प्रश्न उठा रही थी।
ये बीजेपी का काम है कि तोड़ मरोड़ के केवल प्रचार में, भारतीय जनता पार्टी केवल प्रचार में भरोसा करती है, काम में भरोसा नहीं करती है।
ये Congress पार्टी जो हिंदू सैफरन टेररिज्म गढ़ रही थी, वो शंकराचार्य जी से अपनी तुलना करेगी और सत्य नहीं बताएगी कि शंकराचार्य जी ने क्या कहा था। Congress तो कहती थी कि मंदिर वहीं बनाएंगे, तारीख नहीं बताएंगे।
केवल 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 भाजपा का काम है केवल प्रचार करना।
अब भव्य दिव्य मंदिर जनता के सामने आ गया है, तारीख भी बताई थी, तारीख बताने के बाद आमंत्रण भी दिया, उसके बावजूद
काम कम करो, प्रचार ज्यादा करो। करोड़ों अरबों खरबों रुपया जो है प्रचार में बर्बाद किया जा रहा है जनता की
रविंद्र
Congress
पसीने की गाड़ी
जी अपनी बारी पर बोलिएगा।
ने अपना आप को इससे पीछे धकेला, क्योंकि वो प्रभु श्री राम से अपने आप को ऊपर मानते हैं।
नहीं, ये तो भाजपा मानती है, Congress मानती है, भाजपा मानती है, भगवान के ऊपर मानती है, शंकराचार्य के ऊपर मानती है।
आज Congress पार्टी बताए कि वो लाखों कौन से कार्यकर्ता हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश से Rahul gandhi की यात्रा निकली है। जब स्वयं Rahul gandhi उत्तर प्रदेश में होके प्रभु श्री रामलला के दर्शन करने नहीं गए, तो Congress पार्टी का ये केवल चुनावी स्टंट जो है वो यहाँ पर नहीं चलने वाला, क्योंकि जनता जानती है कि तुष्टिकरण की नीति पिछले चुनाव में हमने देखा था कि नब्बे प्रतिशत मुसलमानों ने वोट नहीं दिया तो Congress हार जाएगी, और तमाम सारे ओकेजन्स पे Congress ने इस नीति को अपनाने का काम किया है। आज रविंद्र तोमर जी की भी मुसीबत मैं समझ सकती हूँ, क्योंकि जिन kamalnath को हनुमान भक्त बताया जाता था, जिन हनुमान जो हनुमान जी राम जी के सबसे बड़े भक्त थे, उन kamalnath को दरकिनार कर दिया। जो प्रमोद कृष्णन थकते नहीं थे प्रियंका गांधी की तारीफ करते करते, वो क्योंकि रामलला के दर्शन कर, करने चले गए तो उन्हें पार्टी से बाहर का रास्ता निकाल दिया। तो यह है Congress का असली चरित्र कि एक और प्रभु रामलला का अपमान करते हैं, उनके अस्तित्व पर प्रश्न उठाते हैं, और दूसरी ओर जहां जहां सरकार में आते हैं वहां पर जजिया की तरह टैक्स लगाने
ठीक है, डॉक्टर यादव कुछ कहना चाह रहे हैं इस पर। मनोज जी, मनोज जी कुछ कहना चाह रहे हैं। जी मनोज जी,
चरित्र
का काम करते हैं।
जी मनोज जी बोलिए।
क्या है जो अभी नेहा जी बोल रही थी कि जिसका दो परसेंट वोट नहीं है, इनको घमंड देखिए भारतीय जनता पार्टी वालों का, इनका जो घमंड है सर चढ़ के बोल रहा है और इसका जनता जवाब देगी। उत्तर प्रदेश में जिस पार्टी इतनी बड़ी पार्टी है, आज हर पार्टी का विस्तार हर प्रदेश में समय पे होता है। भारतीय जनता पार्टी की स्थिति 2014 से पहले क्या थी आप देखेंगे तो आज मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश में पूरे 20 साल हो गए इनको शासन करते हुए। मध्य प्रदेश को क्या हाल हालत बना रखी है आज, क्या कर्जा है मध्य प्रदेश पे, कितना रोजगार है। आप खजुराहो के बारे में कितना जानती हैं नेहा जी? वहां पे आप देखेंगे पूरे बुंदेलखंड के बारे में कि बुंदेलखंड में सबसे ज्यादा किसान आत्महत्या करता है।
ठीक है, तो देखना ये होगा कि जो इस तरह की तंज आपको सुनने पड़ रहे हैं इस तरह कार्यक्रमों में, समय खत्म हो गया सर मेरे पास, तो अब उसका जवाब आपकी पार्टी कार्यकर्ता किस रूप में देते हैं।
बुंदेलखंड में, एक मिनट अपर्णा जी।
बहुत शुक्रिया आप सभी का इस महा डिबेट में शामिल होने के लिए। मध्य प्रदेश की महा डिबेट में आज बात Congress जब किस तरह से राम के नाम का एक बार फिर सहारा लेती हुई दिखाई दे रही है और अब ऐन चुनाव से पहले प्रभु राम के नाम का सहारा लेना Congress को कितना फायदा दिलाएगा तो देखना ही होगा। खबरों के लिए आप लगातार जुड़े रहिए।